इस वक्त की बड़ी खबर मैं नातुसरी चोपता से आपको दे रहा हूँ मुंफली की खरीद ने होने की वज़े से पिछले पांच दिनों से परेशान हुए किसानों ने अनाजमंडी के समक्स धर्णा परदसन शरू कर दिया है आईए जानते हैं पूरी ग्राउंड परताल क्या है यह को बात नमस्कार आप देख रहे हैं दिग्राउंड नेटवरक मैं हूँ आपके साथ विक्रा मिंदुरा इस वक्त मैं नातुसरी चोपता की अनाजमंडी में मौझूद हूँ और आपको बताते कि पिछली एक तरिक से यहां पर मूझफली और बाजरी की यहां पर खरीद की जा रही है तमाम यहां पर किसान है जो अपने अपने विकल लेकर पूँचा है चाहिए हम बात टेक्ट्रों की करें या हम टाटा 407 की करें और पिछले पांस से खरीध नहीं और इसकान बारी बरकम जो हे उनको प्रेशानियों का सामना करना पड़ रहा है क्या प्रेशानी है और उनकी मुख्या वजय क्या है आईए हम किसाने कुर्मानग है ने अटीन बंट जी आपको यहाँ प्र क्या मुख्या प्रेशानी अरे Mm प्रसाशन की तरब से क्या आश्वासन मिला आपको पश्चान लेगें पास करके जिए फिर मौफली धी अच्छान गया गया लगैं अब करता लिगें क्या करा है जिकतारी अपको फिर फट्टोकाफी के ती अच्छे जी एंगी फोटोकॉपी अधरकाट दीया जी पैनकड भी दिया है फोनमर भी दिया वो दे दिया जी उसके बाद हमरे पास मेंसे जागे पर दोब लोगा और वाके दावने क्राइट तीन के लोगी ओनलाइन समझें अच्छे वह वने पर्शियों यहां शुबह ट्रल यह कल ना उसका मेसे लिए जी ना को सेंपल लिया ना को तुलाई हुई है तुलाई कैसे उसेंपल भी नहीं यहां पर आप आपसर ने कल बात की यहां ने बेड़ की श्याम को एक बंदा आया था पता निए यह हम सी एक कुछ भी है उसने तीन से ले तिनों गड़त उसके बाद नो बज़ करें नो बज़ बाद कोई आया नहीं हमने यहां पर कोई कटे हुए हैं किसान सभी अभी सारा किसान बैट है मूं फड़ीगा ए कोई लोगा तो ठीक आइस बैठे है अधिकारियों की बात करें तो कोई अधिकारी यहां पर पूंचा है कि इसकी स्कोटी इस हमें पाला से बैठे कोई दिकत नहीं है आप इन से पूछ लिए तिने दिनों से बैठेव आब आज बैठे हैं अगज करओ में तान से बोड़ा पूंधे मुख्या जो इन्हों परचेस का तो शिस्टम है वो सही नहीं किया एक तो यहां कोई सभाई की कोई मैं वेश्ता होती फेर जांपल लेते तो ठीक है शिदो टॉलियों से लेकर सैंपल और उन्हों को रिजेक्ट कर दिया यह को बात नहीं है कि अर्दियों के दुरू तुलाना चाहिए विकल को सेंपल भेल हो जाए तो किसी की जुबारी तो इसलिए ख्रीद का सिस्टम सही नहीं है सरकार से क्या मांग करते हो जो लोग इस वक्त आपको देख रहे हैं यह वीडियो सरकार तक भी जाएगी तो क्या मांग करते हैं क्या मारी मुभभभभी से तुलनी चाहिए तो यह मुभभभी की एचा कौनसा गाव पका आनंद गड़ चाहिए आजियों पिछले कितने दिनों से आ पारे हुआ कल सुबा आई है अच्छा आपकी मुभभभभभी का है एह यह नि लेंड में लग़िया ट्रॉली लेंग पास कोई तुलाई नहीं हो रही है और सिद्धी ट्राली से सेंपल हो रही है के तो में काम है किसानों के सभी यह अभी दर्णा दे रहे रहे थो तीन गंटे से गट जो तमाम जो अधिकारी बेटे उन्होंने कि आश बास दिया तो बाराइजे बारा साधैं को एधिकारी अभ आप यहां पर दंडे पर बिठे हो तो आगे की क्या रणनीति रहेगी आपकी आगे के मारी तो यहीं बात अमारी सरकार तक पूंच जाए और अपनी छुनवाई हो जाए कि जान का दाना दाना खरिदा जाए सरकार से यही गुजारिश है चलो हांजी क्या नाव जी अनुमान बॉलिश कल सुबहर से लेकर अज लेकर आई अज दूसरा दिन है क्या नकिए। कोई अदमी नहीं तोलने वाड़ा है ने कोई सेंपल लेने मड़ा आए इसे परने चलो इस वक्त का आपको दिका रहा हूं यहां पर आनंदगड से भी किसान आयू है हम कह सकते हैं कि पूरे उनकी लाइने लगी हुई है विकलों की बात करें तो टेक्टर है ट्रक है टाटा चारशू साथ है लंबी लाइन हम कह सकते हैं और किसानों ने कहा कि उनकी जो मुख़डी की फसल थी वो यहाँ पर खरीद नहीं हो रही है बारी प्रेसानियों का सामना उनको करना पड़ रहा और उनको काफी लंबा इंतजार करना पड़ता है आपको यह भी बता दे कि पिछले पांच दिनों से खरीद ने होने की वज़े से किसानों ने जो यहाँ पर जो अनाजमंडी का जो गेड़ था उनको ताला लगाकर आगे धने पर बेट गए हैं इससे सपष तोर पर जाहिर ह हो जाता है कि किसान आज किस कदर दुखी है और इस जो किसान आज दुखी है उसका कारण हम कह सकते हैं कि जो तमाम परकार की जो सरकार की नीतिया है वो किसान के हितमे नहीं है इस वीडियो को आप ज्यादे से ज्यादा सेर करें ताकि यह तमाम जानकरी लोगों तक पहुं